हरियों दोस्तों मैं योग गुरू डॉक्टराम मित अगरवाल अपने योटूब चनल में आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूँ आज मैं बात करूँगा नाड़ी शोधन प्राणायाम हम सब जानते हैं प्राणायाम में एक महत्तपूर प्राणायाम है जिसके लाव अनगिनत है आज हमारा बिशेज ध्यान ये रहेगा कि इस प्राणायाम को काफी लोग आलगेटी पहले से कर रहे हैं और काफी लोग करते होंगे मगर कुछ साफधानिया और कुछ गलतिया अगर हम ध्यान नहीं रखते हैं तो जिसकी बज़े से हमें नाड़ी शोधन प्राणायाम का पूर्ण लाव नहीं मिल पाता है तो आज हम उसी पर चर्चा करेंगे आगे बात करने से पहले आप तक लगातार मेरे वीडियोस पहुंसते रहें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल वेटन जरूर प्रेस करें तो हम बात कर रहे थे नाड़ी शोधन प्राणायाम की जो आपके शरीर के हर किरिया प्रतिकिरिया से हर ओर्गन से कनेक्टेड है इसमें तीन मुख्य नाड़ियां हैं सूर्य नाड़ी, चंद्र नाड़ी और सुशुम्ना नाड़ी तो नाड़ी शोधन प्राणायाम आपके पूरे नर्वस सिस्टम पर वर्ग करता है especially विशेष तोर से राइत नॉस्टिल सूरी नाड़ी और लेफट नॉस्टिल चंद्र नाड़ी को बेलेंस करनी का काम नाड़ी शोधन प्राणायाम करता है मान लीजे आपको नींद कम आती है या नींद ज्यादा आती है तो नाड़ी शोधन प्राणायाम उसको बैलेंस करने का काम करता है आपको भोग कम लगती है या भोग ज्यादा लगती है तो भी नाड़ी शोधन बैलेंस करने का काम करता है इसके अत्रिक्त आपका stress level बढ़ा हुआ है आपका angry level बढ़ा हुआ है या hormonal problem चाहिए thyroid के हो pancreas से related हो black pressure हो इन सब में नाड़ी शोधन प्राणायाम के जबर्दस लाव है नाड़ी शोधन प्राणायाम अधिकतर सभी रोगी कर सकते है बस इसको क्या साबधानियां और क्या गलतियां हम करते हैं उसको ध्यान रखते हुए आगे बात करते हैं सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि नाड़ी शोधन प्राणायाम किस तरह करते हैं देखिए left hand बिलकुल relax के साथ आप घुटने पे कलाई से रख लीजे हाथ को चिन मुद्रा, index finger और थम को टच करते हुए relax के साथ रखिए और right hand से right nostril पहले बंद करेंगे left से chance लेते हुए right से छोड़िए फिर लीजे छोड़िए other side ये देखिए एक circle अर्था एक चक्र हुआ आपने left से start किया, right में छोड़ा, फिर right से लिया और left में छोड़ा नारी शोगन पाणायाम में विशेश रूप से ध्यान रखते हैं हमेशा left से ही start करते हैं और left nostril पर ही exhale करते हुए stop करते हैं अब अगर हम गलती की बात करें तो देखिए इसमें क्या गलती करते हैं नमबर एक तो कई बार हम लोग posture पर ध्यान नहीं देते देखिए अब मैं इस posture में सीधा बैठा हूँ और generally लोग किस तरह करते हैं शरीर को ऐसे धीला छोड़ दिया जो की गलत posture है आपको रीड की हड़ी को सीधा रखना है पहले भी हम बात कर चुके हैं रीड की हड़ी में जो आपके चक्राज मिलते हैं उन चक्राज पर energy का फिलो प्रावपर नहीं हो पाता तो इसलिए प्राणायाम में रीड की हड़ी का erect रहना बहुत जरूरी है नमबर दूसरी बाद, हाथ को हम लोग क्या गलती करते हैं कि बहुत ज़्यादा तान लेते हैं उसमें क्या होता है कि नाड़ी शोदन प्रणायां का अगर आप समय बढ़ाते हैं तो हाथ आपका या तो कंदा दर्द करने लगता है या हाथ जल्दी ठक जाता है तो ये विशेश रूप से ध्यान रखना है, हाथ को बिल्कुल रिलेक्स के साथ रखिए और अगर आपका थोड़ी देर बाद हाथ ठक जाता है तो आप दूसरे हाथ से इस हाथ को सपोर्ट भी दे सकते हैं देखिए इस तरह सपोर्ट देंगे, मगर हाथ को तानेंगे या खीचेंगे नहीं तीसरी बात अगर हम करें, तो हम लोगों का जो गलती होती है, वो श्वांस के साथ शरीर का कई वार मुवमेंट करते हैं बहुत से लोगों को मैंने किलास में देखा है, या लोग जो करते हैं, वो आके बताते हैं, तो ये गलती करते हैं, देखिए कैसी गलती करते हैं यह इस तरह तो प्राणयाम में इस्थिरता बहुत इंपॉर्टेंट है आपका शरीर बिल्कुल इस तरह है और आपका मन पूरी तरह शौसों पर एकावर रहे चोथी और अन्तिम गलती ये भी बड़े इंपॉर्टेंट है क्या करते हैं हम लोग शौस को लेने छोड़ने में बहुत ज्यादा आवाज करते हैं देखें काफी लोग इस तरह करते हैं तो हम लोगों ऐसे भी तनाओ के साथ एक्जर्शन के साथ शौस को नहीं भरना है बहुत स्मूथली बहुत रिलेक्स के साथ आप शौस को भरिये और छोड़िये शौस की आवाज भी आपको ना सुनाई दे इतना रिलेक्स के साथ आप इन्हे एक्जेल करें जो इन्हेल एक्जेल करें वो ब्रीद नॉस्ट्रिन से न रगड़ती हुई जाए और न रगड़ती हुई बहार आए एक चक्र में आपको करके दिखाता हूं ध्यान से दिखेगा पॉस्ट्र पर आपने ध्यान दिया ब्रीद पर ध्यान दिया पॉस्ट्र ब्रीकुल सीधा था खात रिलेक्स की स्थिती में था श्वास में कोई आवाज नहीं थी और अंतिम बात जो मैं करूँगा वो ये कि प्राणयाम में करते समय आपकी एक आगरता श्वासों पर ही होनी चाहेंगे आपका मन अगर बारबार डाइवर्ट होता है तो आप उसे दोबारा फिर श्वासों पर लाइए श्वासों के आने और जाने को निरिक्षन कीजिए जब तक आप श्वासों के साथ जुड़ेंगे नहीं जब तक आप प्राणयाम का पूरा लाब नहीं उठा पाएंगे और प्राणयाम करते समय आपको एक पॉस्टिफ ठोट के साथ आपका जुड़ाओ होना चाहिए एक सकारात्मक सोच आपको जो भी समस्या है उसको लेके उसका आपको चिंतन पॉस्टिफ ठोट के साथ करना है कि मैं पूरी तरह ठीक हूँ ये शांसे मुझे उर्जा दे रही हैं मैं पूरी तरह ठीक हो रहा हूँ और इन अभ्यासों को अगर मैं प्रति दिन करूँगा तो मैं पूरी तरह ठीक हो जाऊँगा इस तरह की जब सकारात्मक सोच आप रखते हैं तो प्राणयाम आपको जादू की तरह आपके शरीर और मन और बुद्धी पर असर करते हैं आज की वीडियो में बस इतना ही विशेश रूप से ध्यान रखेएगा जानकारी अच्छी लगी हो लाइक करिए शेयर करिए और अपने सुझाओ देना मत भूलिए हरी ओं